अगर आप अपनी YouTube या फिर सोशल मीडिया वीडियोस के लिए कम बजट में एक अच्छा और प्रोफेशनल क्वालिटी के लाइटिंग सेटअप तैयार करना चाहते हो तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हो। इस वीडियो में मैं आपको अपना लाइटिंग सेटअप दिखाऊंगा जो मैंने लगभग चार हज़ार रुपया खर्चा करके अपने YouTube videos को शूट करने के लिए बनाए हैं। और ये एक LED powered Godox softbox light है जिससे मुझे काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लाइट मिल जाता है। इवन अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हो, ये वीडियो भी इस लाइट को इस्तेमाल करते हुए मैं शूट कर रहा हूँ। तो लाइट का जो क्वालिटी है उसका आइडिया आपको मिल गया होगा। तो आज इस वीडियो में हम इसी लाइट के बारे में बात करेंगे। तो अगर आप खुद के लिए भी ऐसा एक Softbox लाइट तैयार करना चाहते हो तो उसको आप कैसे कर सकते हो, इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है। तो जैसे कि मैंने बोला कि ये एक LED powered Godox softbox light है, यानी कि इसके अंदर जो लाइट है वो नॉर्मल एलईडी लाइट है, जैसा लाइट हम अपने घर में इस्तेमाल करते हैं वैसा ही नॉर्मल एलईडी बल्ब है, जिसको कि ये जो Godox का Softbox है ये डिफ्यूज़ करके उसको स्मूथ बना रहा है ताकि वीडियो का जो क्वालिटी है वो इम्प्रूव हो सके। तो ये जो पूरा लाइटिंग सेटअप है ये मुझे टोटल कॉस्ट पड़ा था three thousand eight hundred and fifty eight rupees, जिसको मैं राउंड फिगर करके चार हज़ार बोल सकता हूँ। तो ऑलमोस्ट चार हज़ार रुपये के अंदर मैंने इस सेटअप को तैयार कर लिए थे। और इसके लिए आपको टोटल पाँच चीज़ें खरीदना होगा, पांच पार्ट्स खरीदने होंगे जिसको मिलाकर आप ये लाइटिंग सेटअप तैयार करेंगे। तो सबसे पहला चीज़ जो आपको चाहिए वो है एक Light Stand. आप यहाँ पर कोई भी कंपनी का Light Stand इस्तेमाल कर सकते हो। मैं जो Light Stand इस्तेमाल कर रहा हूँ ये है डिजिटेक का नाइन फीट Light Stand, जो कि पूरा मेटल का बना हुआ है और इसको मैं लगभग तीन से चार महीने से इस्तेमाल कर रहा हूँ और इसका बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। इसको आप लगभग दो से तीन साल आराम से इस्तेमाल कर पाएंगे अगर आप अच्छे तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो। पूरा मेटल का बना हुआ है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है और हाइट भी इसका काफ़ी ज़्यादा है, लगभग नौ फीट तक इसका हाइट जाता है। तो इस Light Stand को आपको परचेस करना होगा, यही चाहिए ऐसा नहीं, आपको कोई भी एक Light Stand परचेस करना होगा। तो ये या फिर ऐसा ही एक Light Stand आपको परचेस करना होगा अपने लाइटिंग सेटअप को तैयार करने के लिए, जिसका प्राइस लगभग सात सौ से आठ सौ रुपये के अंदर रहता है अमेजोन पर। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दूंगा, वहाँ पर से आप डायरेक्टली परचेस कर पाएंगे। दूसरा जो चीज़ आपको परचेस करना होगा वो है एक Bulb Holder। आपको कुछ ऐसा एक Bulb Holder परचेस करना होगा जो आपको अमेजन पर लगभग साढ़े तीन सौ से चार सौ रुपये के अंदर मिल जाएगा। ये जो Bulb Holder है ये आपका ये Light Stand के ऊपर लग जाएगा और यहाँ पर Softbox लगाने के लिए भी पोर्ट दिया गया है और इसका जो हेड है इसके हाइट को आप एडजस्ट कर सकते हो, ऊपर या फिर नीचे कर सकते हो। तीसरा जो चीज़ आपको चाहिए वो है एक Bulb Holder converter। एक E twenty seven to B twenty two bulb holder converter आपको परचेस करना होगा, क्योंकि ये जो Bulb Holder है इसका जो पोर्ट है ये ई ट्वेंटी सेवन पोर्ट है, जो कि इंडिया में ना ही चलता है ना ही ऐसा बल्ब हम इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर आपको एक converter खरीदना होगा जो कि आपको ऑनलाइन लगभग नब्बे रुपये के अंदर मिल जाएगा। अगर आप मार्केट से खरीदेंगे तो आपको और भी कम प्राइस से मिल सकता है। मार्केट पर सबसे पहले देख लीजिए, अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप ऑनलाइन परचेस कर लीजिएगा। उसके बाद ये जो Bulb Holder converter है उसको आप इस Bulb Holder के अंदर अच्छी तरीके से फिक्स कर दीजिए और उसके बाद आप अपने घर में इस्तेमाल होने वाले नॉर्मल एलईडी बल्ब को यहाँ पर अटैच कर पाएंगे।
नंबर फोर और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको चाहिए वो है एक बल्ब। आप यहाँ पर कोई सा भी लाइट इस्तेमाल कर सकते हो। आप चाहो तो यहाँ पर रिंग लाइट इस्तेमाल कर सकते हो, कोई एलईडी पैनल इस्तेमाल कर सकते हो, पर बजट को ध्यान रखते हुए मैं यहाँ पर आपको एलईडी बल्ब इस्तेमाल करने के लिए बोलूँगा। आप यहाँ पर घर में इस्तेमाल होने वाले कोई भी एलईडी बल्ब को इस्तेमाल कर सकते हो। नौ या फिर पंद्रह वाट के जो बल्ब हम घर में इस्तेमाल करते हैं वैसे बल्ब को आप इस्तेमाल कर सकते हो, पर उसका जो लाइट है वो बहुत ही कम है। तो मैं यहाँ पर आपको रिकमेंड करूँगा लगभग चालीस से पैंतालीस वाट के कोई एलईडी बल्ब को आप इस्तेमाल करिए। मैं यहाँ पर जो बल्ब इस्तेमाल कर रहा हूँ ये है Syska का फ़ैन बल्ब, जो कि एक 40 वाट का बल्ब है और इसमें टोटल तीन एलईडी पैनल है, जिससे काफ़ी ज़्यादा लाइट आता है। तो आप ऐसा ही 40 या फिर 45 वाट की कोई भी बल्ब को इस्तेमाल करिए, ऑफलाइन से परचेस कर सकते हो। पर अगर आप सेम मेरे जैसा ये जो बल्ब है इसको खरीदना चाहते हो तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दूंगा, वहाँ पर से आप परचेस कर सकते हो। तो कोई सा भी एक चालीस या फिर पैंतालीस वाट का जो बल्ब है वो आप परचेस कर लीजिए और उसको आप इस Bulb होल्डर के अंदर फिट कर दीजिए। अब उसके बाद आखिर में आता है हमारा इस lighting setup का मेन यूनिट, यानी कि ये softbox. अब हमारे जो lighting setup है वो बनकर तो तैयार हो चुका है। अब आप चाहो तो उसको आप डायरेक्टली अपने फेस के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर उसको डिफ्यूज़ करने के लिए व्हाइट फोटोग्राफिक अम्ब्रेला इस्तेमाल कर सकते हो, जो कि बहुत ही कम प्राइस में आता है। पर अगर आप बिल्कुल ही प्रोफेशनल क्वालिटी की लाइट चाहते हो तो आपको एक softbox इस्तेमाल करना होगा। मैं यहाँ पर जो softbox इस्तेमाल कर रहा हूँ वो है Godox का एटी सेमी ऑक्टाबॉक्स, जो कि एक प्रोफेशनल क्वालिटी का softbox है और इसका प्राइस लगभग दो हज़ार रुपया रहता है। काफ़ी टाइम थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है। तो ये जो softbox है ये मुझे रिसीव हुआ था इस पैकेट के अंदर, जिसके अंदर मेरा ये softbox था और एक बटर पेपर था। ये जो softbox है ये बेसिकली एक अम्ब्रेला है जो कि काफ़ी हाई क्वालिटी का है। बाहर की तरफ से ये ब्लैक नायलॉन क्लॉथ से बना है और अंदर की तरफ से ये एक रिफ्लेक्टिव मटेरियल से बना है। काफ़ी हाई क्वालिटी का मटेरियल इसमें यूज़ किया गया है। तो ये बेसिकली एक छतरी है जिसको कि हम अपने Bulb होल्डर के अंदर फिक्स करने वाले हैं। अपना जो Bulb होल्डर है यहाँ पर ये softbox लगाने के लिए एक होल दिया गया है, जहाँ पर हम इस softbox की जो रॉड है उसको डालेंगे। एक चीज़ ध्यान रखना, जो बल्ब है वो उल्टा तरफ होना चाहिए, यानी कि जो बल्ब है वो आपकी तरफ फेस करके नहीं बल्कि जो softbox का बैक एंड है उसके तरफ फेस करके होना चाहिए। जैसे कि मैं यहाँ पर फिक्स कर रहा हूँ, आपको कुछ इस तरीके से फिक्स करना होगा, तभी आपके बल्ब का जो लाइट है वो जाकर इस softbox को हिट करेगा और वहाँ पर से रिफ्लेक्ट होकर आपके फेस के ऊपर आएगा। और यहाँ पर सामने की तरफ हम इस बटर पेपर को अटैच कर देंगे, जिसकी वजह से जो रिफ्लेक्ट होकर जो लाइट आएगा वो सॉफ्ट होकर आपके स्किन के ऊपर आकर गिरेगा, जिससे कि आपका जो लाइट है वो और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और आपको बिल्कुल एक स्मूथ लाइट देखने को मिलेगा। अभी हमने अपने पूरे lighting setup को तैयार कर लिए है और इसका जो सैंपल वीडियो था वो तो आपने देख लिए है। पूरा वीडियो इसी लाइट को इस्तेमाल करते हुए शूट किया गया था। अभी इस लाइट को हम कंपेयर करके देख लेते हैं, यानी कि नॉर्मल रूम लाइट से कैसा वीडियो आता है, लाइट को डायरेक्टली इस्तेमाल करने से कैसा वीडियो आता है, या फिर अम्ब्रेला सेटअप को इस्तेमाल करने से लाइट कैसा आता है और इस softbox को इस्तेमाल करने से लाइट कैसा आता है, उसको कंपेयर करके देख लेते हैं। ये जो वीडियो आप देख रहे हो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है मेरे रूम के एक सिंगल एलईडी लाइट से, जो कि मेरे सर के ऊपर है। ये एक नाइन वाट का एलईडी बल्ब है जिससे कि मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और अब जो ये वीडियो आप देख रहे हो इसमें Syska का जो एलईडी फैन बल्ब है उसका लाइट डायरेक्टली मेरे फेस के ऊपर आकर गिर रहा है।
अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हो ये रिकॉर्ड हो रहा है सिस्का का जो एलईडी फैन बल्ब है उसके सामने व्हाइट फोटोग्राफिक अम्ब्रेला को रखकर एज ए डिफ्यूज़र इस्तेमाल करते हुए इस वीडियो को मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। एंड फाइनली ये जो लाइट है ये हमारी Godox के Softbox से निकल के आ रहा है। आप ज़रा कमेंट करके बताओ लाइट के चेंज के साथ साथ आपको वीडियो की क्वालिटी में कितना चेंज देखने को मिला। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आई होप अभी आप अपना खुद का एक लाइटिंग सेटअप तैयार कर पाएंगे। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ LIKE करना, कोई भी सवाल है तो कमेंट करके पूछ लेना। बाकी मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो पर। Thanks for watching.